चुनाव का माहौल बहुत गर्म है, खासकर उत्तर प्रदेश में। पर उत्तर प्रदेश के चुनाव के गर्मा गर्म माहौल के अलावा जो, इसके अलावा जो मुद्दे जनता और मीडिया सबसे ज़्यादा बहस कर रही है जिस मुद्दों पे, वो तीन मुद्दे हैं। और मुझे नहीं लगता उन, वो तीन मुद्दे इतने ज़रूरी हैं जिस पे कि मीडिया जनता को कह रही कि जनता को सवाल पूछना चाहिए। और जनता कहती है, जनता नेताओं के हिसाब से चलती है। और मुझे नहीं लगता कि वो मुद्दे इतने ज़रूरी हैं जिन पे, जो बिना मतलब के मुद्दे हैं, उन पे बहस हो रही है। नमस्कार हिंदुस्तान, स्वागत है आपका मेरे चैनल Nandini's Way में। मैं हूँ नंदिनी, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और अच्छे ही रहना। कोरोना की तीसरी लहर दस्तक दे चुकी है, लेकिन अपनी जिम्मेदारियों का निर्वाह निर्वाह हमें करना ही है, क्योंकि हम हर ज़िम्मेदारी सरकार के ऊपर नहीं डाल सकते। देख रहे हैं लोग बहुत ही गैर जिम्मेदारी, गैर जिम्मेदाराना हरकत कर रहे हैं। खैर ये तो कोरोना है, अब कब जाएगा कोई पता नहीं, लेकिन फ़िलहाल मैं बात कर रही हूँ हमारे देश में जो अभी तीन मुद्दों पे बात हो रही है, बहुत ज़्यादा मुझे नहीं लगता इतनी ज़रूरी है। टीवी डिबेट वालों ने अलग हल्ला मचा रखा है, सोशल नेटवर्किंग साइट पे अलग हल्ला मचा हुआ है, और मुझे नहीं लगता ये तीनों मुद्दे इतने ज़रूरी हैं। पहले मुद्दा जो हमने देखा विराट कोहली का, कि उन्होंने कप्तानी छोड़ दी है। हर चीज़ का एक समय आता है अंत का, कि जो चीज़ चरम पे होती है तो उसको समाप्त होना ही होता है। और मुझे नहीं लगता कि विराट कोहली की कप्तानी छोड़ना इतना बड़ा मुद्दा है कि सारी जगह डिबेट हो रही है, सारे टीवी चैनलों पे हल्ला मचा हुआ है। इससे अच्छा तो किसी नए कैप्टन को, अच्छे काबिल को तैयार करें भारतीय टीम के लिए, बजाय कि इस उन्होंने खुद से छोड़ा। उन्होंने खुद से खुद भी ये चीज़ ट्वीट की है कि सारे लोगों ने बहुत प्यार दिया और मैं हर चीज़ का एक सही समय आता है अंत का, ये मैं भी सोची और यही उन्होंने भी लिखा है, हर चीज़ का एक वक्त आता है। और कोई कह रहा है विराट कोहली ने कि फॉर्म ख़राब थी, कोई कह रहा है बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, लेकिन हमें नहीं लगता है, सबको पता है विराट कोहली एक ऐसे कप्तान हैं जिन्होंने कप्तानी के अंदर जितनी अच्छी कप्तानी उन्होंने की, उससे भी सुपर से ऊपर उनकी बैटिंग रही है। कप्तानी के अंदर कप्तान रहते हुए किसी ने इतनी अच्छी बैटिंग नहीं की है। टीम को अपने बलबूते उन्होंने इतनी जीत दिलाई है। तो मुझे नहीं लगता कि अगर इस पर इतनी बड़ी बहस होनी चाहिए, ये ये बहुत बड़ा मुद्दा है, बहुत और भी चीज़ें हैं बहस करने के लिए। कोई कह रहा है विवाद है, कोई कह रहा है उनके खिलाफ साजिश है, लेकिन उन्होंने साफ साफ लिखा है कि मैं आ, हर चीज़ का एक सही समय आता है अंत होने, जो चीज़ शुरू होती है उसका अंत होता ही होता है। विराट कोहली को ने जितना अच्छा काम किया, जितना अच्छे परफॉर्मेंस उन्होंने दिए, लोगों ने उन्हें उतना ही प्यार दिया।
उनकी इच्छा है, उनने छोड़ दिया तो इस पर इतनी इतनी बहस, इतने मुद्दे, टीवी डिबेट अलग अलग सोशल नेटवर्किंग साइट पे हो रहा है। मुझे लगता है कि इससे अच्छा तो एक नया कैप्टन तैयार करें। विराट कोहली को जो अच्छे से उनकी जगह ले सके। दूसरे, दूसरा मुद्दा जो आजकल मुझे नहीं लगता, ये तो बहुत ही बेफजूल मुद्दा है कि अपर्णा यादव ने बीजेपी ज्वाइन कर ली। और मुझे नहीं लगता कि ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी नेता है अपर्णा यादव, बहुत बड़ी नेता नहीं है वो। और अगर देखा जाए तो उन्होंने गलत किया है। उनके परिवार ने उनके लिए कैंपनिंग किया, उनका साथ दिया है तो उनका दायित्व तो बनता है कि वो परिवार के साथ खड़े रहे। जबकि डिम्पल यादव, अखिलेश यादव, भले हम उनके समर्थक नहीं हैं, लेकिन उन्होंने अपर्णा यादव का पूरा साथ दिया है। और आजकल हर टीवी चैनल पे वही डिबेट देखने को मिल रही है। सोशल नेटवर्किंग साइट पे किस तरह की पोस्टें हम देख रहे हैं? समर्थक खुश हो रहे हैं बीजेपी के और जो विपक्ष वाले हैं वो अपर्णा यादव की खिंचाई कर रहे हैं। भाई यही मुद्दे रह गए क्या हमारे देश में? तुम इतना समय खराब कर रहे हो। मीडिया कहती है जनता से सवाल पूछना चाहिए। क्या मीडिया के क्या करने के लिए मीडिया को रखा गया अगर जनता नहीं सवाल पूछना हो तो? हाँ ये बात सही है। इससे मैं बिल्कुल सहमत हूँ कि जनता को सवाल पूछने चाहिए, क्योंकि जनता की ताकत है, आवाज़ में ताकत है। अगर जनता की आवाज़ में एकता हो गई तो जनता तो बहुत कुछ करने में सक्षम है। लेकिन जनता सिर्फ़ आवाज़ ही उठा सकती है, सवाल तो मीडिया को ही पूछना है। और दूसरा तीसरा मुद्दा, प्रधानमंत्री की सुरक्षा। उस पे बहस करने के बजाय कि उनकी सुरक्षा पे चूक क्यों हुई? बहस इस पे हो रही थी ये चीज़ हो रही थी कि शिवराज सिंह पाटिल ने पाटिल शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के, उन्होंने हवन करवाया। उनकी दीर्घ आयु के लिए कितने लाख का पता नहीं जप करवाए। बजाय कि मुख्य प्रधानमंत्री देश का उनकी सुरक्षा में चूके कितनी बड़ी गलती है, ये कोई मामूली बात नहीं है। लेकिन हमारी देश की मीडिया इस सवाल को पूछने के बजाय शिवराज सिंह चौहान के वहाँ सबका सब मीडिया का जमावड़ा वहाँ लगा है कि आप कितने मंत्र करोगे, कितने दिनों तक करोगे। इस तरह के, इस तरह के मुद्दे हमारे देश में चलते हैं और फिर कहते हैं कि हम वह ऐसे ही चलेगा, कौन क्या कर सकता है। मीडिया का काम होता है सवाल पूछना, और मीडिया क्या कर रही है?
जनता सिर्फ़ बता सकती है, सवाल पूछना काम मीडिया का है। कल मैं रवीश कुमार जी का एक वीडियो देख रही थी, वो कहते कि जनता को पूछना चाहिए। तो फिर आप लोगों को क्या करने के लिए रखा हुआ है? सवाल तो मीडिया को पूछना चाहिए, जिसे आप गोदी मीडिया कहते हो, अगर वो पूछेंगे तो उनको बोलोगे आप गोदी मीडिया है। बहुत सारी चीज़ें खराब हो रही है, जो चीज़ नहीं होनी चाहिए वो हो रही है। मुझे नहीं लगता है तीनों मुद्दे इतने बड़े हैं। विराट कोहली की कप्तानी उनकी अपनी चॉइस है, चाहे उनका उनकी परफॉर्मेंस ख़राब थी, वो खुद को ज़्यादा अच्छे से जानते हैं। हर इंसान खुद को अच्छे से जानते हैं कि मैंने बहुत अच्छे से किया, बहुत कुछ उन्होंने भारतीय क्रिकेट टीम को दिया, बहुत बहुत कुछ उन्होंने भारत का नाम रोशन किया है, भारतीय क्रिकेट को उन्होंने बहुत कुछ दिया है, अपना नाम उन्होंने दर्ज किया है इतिहास में। इतने अच्छे कप्तानी के दौरान दौरान सुपर से ऊपर उनकी परफॉर्मेंस रही, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन उन्होंने खुद भी लिखा है कि हर चीज़ का एक सही समझ आया है, लेकिन हमारे देश की मीडिया को समझ में नहीं आएगी। उन्होंने डिबेट चला रखे हैं उस पर। बहुत सारे मुद्दे हमारे देश में कोरोना के बाद कितना कुछ बिगड़ा है, लोगों के आर्थिक हालात खराब हुए, कितनों के अपने चले गए, उस पर कोई बहस नहीं करेगा। अपर्णा यादव इतनी बड़ी नेता तो वो नहीं है, लेकिन उसके पीछे पड़े हर सोशल नेटवर्क साइट पे ऐसी पोस्टें तैर रही हैं कि पूछो मत, हर जगह उसको पकड़ के बैठे हुए हैं। मोदी जी की सुरक्षा में चूक क्यों हो गई, इससे सवाल को पूछने के बजाय मीडिया पूजा पाठ में आ, को कवरेज करने जाती है। तो ये बेहद शर्मनाक है। मीडिया ने अपना स्तर तो गिरा ही रखा है, देश की जनता को कम से कम इस हद तक तो जागरूक होना चाहिए कि मीडिया को पे दबाव डाले कि जो काम आपका है वो काम तो आप ही करोगे। मीडिया इस तरह के मुद्दों पे सवाल पूछेगी ही नहीं। लेकिन आज सबके हाथ में नेट है, सब जनता जिम्मेदार समझदार है, सब सब देख सकते हैं सही क्या है गलत क्या है, तो वहाँ पे जो सवाल उठने चाहिए। बेफजूल के मुद्दों पे डिबेट होने के बजाय सही मुद्दों पे बात हो तो शायद एक देश एक सही रास्ते पे जाएगा और सही दिशा पकड़ेगा, तभी दशा बदलेगी। नमस्कार। बाकी बेफजूल मुद्दों पे बहस करने के बजाय सही मुद्दों को पकड़ना ये ज़िम्मेदारी देश की जनता का है। और मुझे लगता है कि हमें देश के नेताओं के बजाय हमें मीडिया को पकड़ना चाहिए, जिसे हम लोकतंत्र का चौथा हिस्सा कहते हैं। उन्होंने अपने आप अपना स्तर इतना गिरा दिया क्योंकि वो वो हमारे देश का एक ऐसा हिस्सा है जो वो सच को झूठ बुलाते हैं, झूठ को सच बताते हैं, जिम्मेदारियों से भागते हैं। और जनता भी आज नेताओं को तो होता ही था कि ये हमारा नेता, ये तुम्हारा नेता, लेकिन आज पत्रकारों को भी लोगों ने बांट दिया है, ये तुम्हारा पत्रकार है, हमारा पत्रकार, जबकि पत्रकारिता का पेशा ये बिल्कुल नहीं कहता है। पत्रकारिता जब पत्रकार पत्रकारिता करने के लिए आता है तो उसे अपनी सब कुछ अच्छा बुरा सब कुछ भूल के सिर्फ़ अपने पेशे पे ध्यान देना होता है। सही है तो वो सही है, गलत है तो उसको विरोध करो, जनता को जागरूक करना ये ये मीडिया का काम है। लेकिन मीडिया आज वो नहीं कर रही है तो जनता को जागरूक होना पड़ेगा, नेताओं के बजाय इन मीडिया वालों को पकड़ो। तभी कुछ हो पाएगा, नहीं तो फिर कुछ नहीं होगा। नमस्कार। वीडियो में अगर आपको कुछ अच्छा लगता है, मेरे विचार से अगर आप सहमत है थोड़ा सा भी तो लाइक कर दीजिएगा, इसको शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आने वाली वीडियोज़ की जानकारी के लिए घंटे आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा।